दोस्तो जिव्स वेब स्पेस टेलिस्कोप स्पेस में कैसे काम करेगा चलिए समझते हैं अपने डेस्टिनेशन पर पहुँचने के बाद पहले तीन हफते में इसे पूरी तरह से स्टेप बाइ स्टेप अन्फुल्ड कर दिया जाएगा इसके बाद इसके 18 हेग्जागोनल मिरर्स को इनकी पीछे लगी मोटर्स की साहता से इस तरह से एलाइन कर दिया जाएगा कि ये सबी मिरर्स मिलकर एक सिंगल परफेक्टली कंबाइन बड़े मिरर की तरह काम करने लगें जब दूर दराज की गेलक्सी से आती इन्फराइड लाइट इसके 18 मिरर से टकराएगी तब ये इन हेग्जागोनल ग्लासिस के ठीक सामने मौझूद फोल्डेबल ट्राइपोड में फिट किये गए 30 इंच के सेकेंडरी मिरर पर कॉंसेंट्रेट हो जाएगी इसके बाद ये लाइट एक होल के जरिये टेलिसकोप में लगे एक और बड़े मिरर से टकरा कर डिटक्टर्स तक पहुंचा दी जाएगी इसके बाद नियर इंट्राइड स्पेक्ट्रोगाप इंस्टूमेंट इस लाइट को स्प्लिट कर देगा और इस बात को जज़ करेगा कि ये लाइट कहां से आ रही है लाइट का सोर्स कोई कैलेक्सी है, स्टार है या फिर कोई प्लाइनेट है और इसकी कमपोजीशन क्या है इसके बाद जेम्स वैब स्पेस टेलिसकोप इस लाइट से हाई रेजलिशन इमेजिस तयार करके अर्थ पर भीज देगा